अगर आप Put option में ट्रेड करते हैं, चाहे आप बायर हो या सेलर, आपको Put option के रिस्क प्रोफाइल को समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे समझे बिना आपको Put option में ट्रेड नहीं करनी चाहिए। सो, इस वीडियो में हम Put option को एक रियल लाइफ एग्जांपल से समझने वाले हैं और फिर उसके रिस्क प्रोफाइल को भी समझने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आप वीडियो को एंड तक देखें। और आपको बता दूं कि हम ऑप्शन ट्रेडिंग पर एक कंप्लीट कोर्स बना रहे हैं और ये वीडियो इस सीरीज का तीसरा वीडियो है। हमने इससे पहले दो वीडियो में ऑलरेडी ऑप्शन क्या होता है और कॉल ऑप्शन के बारे में डिटेल में समझा है। अगर आपने इन वीडियोस को अभी तक नहीं देखी है तो आपको जरूर देखनी चाहिए। तो चलिए अब Put option को डिटेल में समझते हैं। Put option में दो पार्टीज होते हैं, put buyers and put sellers. अगर पुट बायर किसी ट्रेड में एंट्री कर रहा है तो उनका व्यू है कि मार्केट बेयरिश है, यानी कि नीचे की ओर जाने वाली है। और अगर पुट सेलर किसी ट्रेड में एंट्री कर रहा है तो उनका व्यू है कि मार्केट या तो साइडवेज है या बुलिश। अगर मार्केट साइडवेज भी रहेगी तब भी पुट सेलर को प्रॉफिट होगी, जो मैं वीडियो में आगे बताऊंगा कि कैसे सेलर्स को साइडवेज मार्केट में भी प्रॉफिट होती है। तो चलिए पुट बायर्स एंड सेलर्स को एक रियल लाइफ एग्जांपल से समझते हैं। Let's assume कि आपके पास एक घर है जिसका मार्केट प्राइस पांच लाख रुपए है, जिसे आप नियर फ्यूचर में सेल करना चाहते हैं और आपका घर एक मॉल के पास है, मगर आपको खबर मिली है कि मॉल एक दो महीने में बंद होने वाली है और आपको डर है कि अगर ऐसा हुआ तो आपके घर की प्राइस पांच लाख से बहुत कम हो जाएगी। इसलिए आप अपने घर को आज के मार्केट प्राइस पर यानी कि पांच लाख रुपए पर सेल करना चाहते हैं अगले छह महीने के बाद, मगर आपको डाउट है कि शायद मॉल बंद ना हो और प्राइस ज्यादा भी बढ़ सकती है। सो इन दोनों तरह के रिस्क को देखते हुए आप एक रियल एस्टेट एजेंट के पास जाते हैं और उन्हें बीस हजार रुपए एज ए बुकिंग अमाउंट देते हैं और एक ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि आप अपने घर को अगले छह महीने के बाद पांच लाख रुपए में यानी कि मार्केट के करंट प्राइस में सेल करना चाहते हैं, चाहे घर का प्राइस बढ़े या कम हो। सेलर एग्री हो जाते हैं और आपने जो बीस हजार रुपए दिए हैं वो नॉन रिफंडेबल होती है, जिससे आपको एक राइट मिलता है कि अगर आप चाहे तो अगले छह महीने के अंदर अपने घर को सेल कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। अगर छह महीने के बाद घर की प्राइस बढ़कर छह लाख हो जाती है तब आप इस घर को पांच लाख पर क्यों सेल करेंगे, क्योंकि घर की प्राइस तो बढ़ चुकी है, तो आप घर को कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से पांच लाख रुपए में सेल नहीं करते हैं। इस सिनेरियो में आपकी मैक्सिमम लॉस बीस हजार का होगा जो आपने एज ए बुकिंग अमाउंट दिए थे, जो कि नॉन रिफंडेबल थी। और अगर घर की प्राइस कम होकर तीन लाख हो जाती है और आपने बीस हजार बुकिंग फी दिए थे तो टोटल तीन लाख बीस हजार होगी। और अगर आप घर को पांच लाख रुपए पर एज पर कॉन्ट्रैक्ट सेल करते हैं तो आपको टोटल प्रॉफिट पांच लाख माइनस तीन लाख बीस हजार, टोटल आपको एक लाख अस्सी हजार का प्रॉफिट होगा, क्योंकि घर का प्राइस तो कम हो चुकी है मगर आप अभी भी इसे पाँच लाख रुपए पर सेल कर रहे हैं तो आपका टोटल प्रॉफिट एक लाख अस्सी हजार होगी। घर का प्राइस छह महीने के अंदर जितना ज्यादा कम होगा आपका प्रॉफिट उतना ज्यादा होगा, क्योंकि आपने पाँच लाख प्राइस पर घर सेल करने के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को खरीदा है। चलिए अब इसे रियल एस्टेट एजेंट के पर्सपेक्टिव से भी समझते हैं। यहाँ पर रियल एस्टेट एजेंट को लगता है कि मॉल बंद नहीं होगी और इस घर का प्राइस और ज्यादा बढ़ने वाली है। उनका सोच है कि अगर प्राइस बढ़ती है तो अब घर को पाँच लाख पर नहीं सेल करेंगे तो उनको बीस हजार का प्रॉफिट हो जाएगा जो आपने बुकिंग अमाउंट दिए थे, जो कि नॉन रिफंडेबल थी। और अगर प्राइस सेम भी रहती है यानी कि पाँच लाख भी रहती है तब भी उनको बीस हजार का प्रॉफिट होगा, क्योंकि आपने पाँच लाख में सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट किया है। चलिए अब इस एग्जाम्पल से स्टॉक मार्केट के कुछ टेक्निकल टर्म को समझते हैं, जिसे हम ऑप्शन के मेन कंपोनेंट भी कहते हैं। यहाँ पर घर को हम अंडरलाइंग एसेट कहते हैं, पाँच लाख रुपए को हम स्ट्राइक प्राइस कहेंगे, जिस प्राइस पर घर को सेल करने का ऑप्शन को सेल किया है। छह महीने को हम एक्सपिरेशन डेट मानेंगे, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट छह महीने के बाद एक्सपायर हो जाएगी। और बीस हजार रुपए को हम put option के प्रीमियम कहेंगे, जो आपने रियल एस्टेट एजेंट को एज ए बुकिंग अमाउंट दिए थे। लॉट साइज यहाँ पर एक है, क्योंकि एक क्वांटिटी को ही आपने सेल करने का राइट को खरीदा है। और आप यहाँ पर put option बायर है, क्योंकि आपने घर को सेल करने के लिए ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को प्रीमियम देकर खरीदा है। आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि जो भी इंसान प्रीमियम पे करता है वो एक बायर होते हैं और जो इंसान प्रीमियम लेते हैं वो एक सेलर होते हैं। यहाँ पर put option seller real estate agent है, क्योंकि उन्होंने प्रीमियम लिया है और ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को सेल किया है। यहाँ पर put option बायर यानी कि आप बीस हजार रुपए as a put option premium pay करते हैं put option सेलर को, यानी कि रियल एस्टेट एजेंट को put option के थ्रू। और आप एक घर को पांच लाख रुपए में अगले छह महीने के अंदर सेल करने का राइट को एक्वायर करते हैं put option के थ्रू। आपको याद होगा कि पिछले वीडियो में जब हम कॉल ऑप्शन के बारे में बात किया था तो वहां पर बायर्स को राइट टू बाय होता है, यानी कि बाय करने का हक होती है। मगर यहाँ पर बायर्स को राइट टू सेल है, यानी कि अपने घर को सेल करने का राइट को खरीदा है put option के थ्रू। और सेलर बीस हजार रुपए as a put option premium लेकर आपको एक घर को पांच लाख रुपए में अगले छह महीने के अंदर खरीदने के राइट को सेल करते हैं put option के थ्रू। एक परफेक्ट एग्जांपल है पुट बायर और पुट सेलर का। आप यहाँ पर घर के जगह किसी भी स्टॉक को एज्यूम कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक पुट बायर है क्योंकि आपने प्रीमियम दिए हैं और आपका व्यू है कि प्राइस कम होने वाली है, यानी कि बियरिश है। और रियल एस्टेट एजेंट एक पुट सेलर है क्योंकि उन्होंने प्रीमियम को लिया है और उन्हें लगता है कि प्राइस सेम रहेगी या बढ़ेगी, यानी कि मार्केट साइडवेज रहेगी या बुलिश होगी। यहाँ पर आपको छह महीने के अंदर इस घर को पांच लाख रुपए में सेल करने का हक है क्योंकि आपने बीस हजार रुपए बुकिंग फी देकर एक एग्रीमेंट किए हैं, मतलब आपको राइट टू सेल है, यानी कि इस घर को सेल करने का हक है। और सेलर को ऑब्लिगेशन टू बाई है, यानी कि मजबूरी है कि छह महीने के अंदर जब भी आप यानी कि बायर इस घर को सेल करना चाहता है पांच लाख रुपए पर सेलर को खरीदना ही होगा, क्योंकि सेलर ने आपसे बीस हजार रुपए बुकिंग फी लिया है। पुट बायर को प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है।
और लॉस लिमिटेड है, यानी कि ओनली बीस हजार रुपए का मैक्सिमम लॉस हो सकता है जो आपने प्रीमियम पे किया है। और पुट सेलर का प्रॉफिट लिमिटेड है, आपने जो बीस हजार का प्रीमियम दिए है वही पुट सेलर का मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है, मगर पुट सेलर का लॉस अनलिमिटेड है। चलिए आप पुट बायर और सेलर के प्रॉफिट और लॉस को रिस्क प्रोफाइल से समझते हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट कंप्लीटली और क्लियरली समझ में आए। अगर आप एक पुट बायर या सेलर है तो आपके लिए रिस्क प्रोफाइल को समझना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपको बताता है कि अगर आप किसी ट्रेड में एंट्री कर रहे हैं तो आपका लॉस कितने का हो सकता है और प्रॉफिट पोटेंशियल कितना है। सो अभी हम बायर एंड सेलर के रिस्क प्रोफाइल को समझने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आप ध्यान से देखें ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आए। Risk profile of long put option. Long का मतलब है बाई करना। पुट बायर की प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ओनली 33% होती है और ये 33% क्यों है इसे हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं। अब आपने Put option को बाई किया है तो हम स्टॉक मार्केट के टर्म में से कहेंगे कि आपने लॉन्ग किया है। सो यहाँ पर हम Put option को बाई करने के रिस्क प्रोफाइल को देखेंगे। इसे हम पे ऑफ डायग्राम या पे ऑफ चार्ट भी कहते हैं। यहाँ पर एक्स एक्सिस पर शेयर का प्राइस है और वाई एक्सिस पर प्रॉफिट, लॉस और प्रीमियम है। यहाँ पर रिस्क प्रोफाइल को समझने के लिए लेट्स अज्यूम कि आपने बीस रुपए प्रीमियम दिए हैं और स्टॉक की प्राइस या स्ट्राइक प्राइस सौ रुपए पर है। आपने सौ रुपए के स्ट्राइक प्राइस पर ऑप्शन को बीस रुपए प्रीमियम देकर खरीदा है। आपका व्यू है कि प्राइस कम होने वाली है, यानी कि बियरिश है, और अगर मार्केट बियरिश होगी तभी आपको प्रॉफिट होगा। अगर स्टॉक एक्सपायरी से पहले सौ रुपए या उससे ऊपर रहता है तो ऐसे में आपका लॉस बीस रुपए का होगा, क्योंकि आपने बीस रुपए का प्रीमियम पे किया है। और अगर स्टॉक एक्सपायरी से पहले सौ रुपए से नीचे जाता है, हंड्रेड से एटी के बीच में जैसे जैसे प्राइस नीचे मूव करेगा आपका लॉस धीरे धीरे कम होने लगेगा और जब भी प्राइस एटी तक पहुंच जाएगा तो आप ब्रेक इवन पर होंगे, क्योंकि स्टॉक का एक्चुअल प्राइस सौ रुपए है जिस प्राइस में आप इसे बाई किए हैं, मगर आपने बीस रुपए प्रीमियम दिए हैं, तो जब भी प्राइस एटी पर होगी आपके प्रीमियम का बीस रुपए भी कवर हो जाएगा और आप ब्रेक इवन पर होंगे। और प्राइस छह महीने के अंदर अस्सी से जितना नीचे मूव करेगा आपका प्रॉफिट उतना ज्यादा होगा। अगर प्राइस अस्सी पर एक्सपायर होती है तो आप ब्रेक इवन पर होंगे, यानी कि नो लॉस नो प्रॉफिट पर होंगे। यहाँ पर आपका लॉस लिमिटेड है, सिर्फ बीस रुपए का मैक्सिमम लॉस है, इसलिए आपका लॉस लिमिटेड है, मगर आपका प्रॉफिट अनलिमिटेड है। एक्सपायरी डेट से पहले प्राइस अस्सी से जितना नीचे मूव करेगा आपका प्रॉफिट उतना ज्यादा होगा। तो अगर आप Put option को बाई करते हैं तो आपका risk limited to only premium है, मगर आपका प्रॉफिट अनलिमिटेड है। हमने लॉन्ग पुट के रिस्क प्रोफाइल को देख लिया है, यानी कि पुट बायर्स के रिस्क प्रोफाइल को हमने देख लिया है। तो अब चलिए शॉर्ट पुट के रिस्क प्रोफाइल को भी देख लेते हैं, यानी कि पुट सेलर को कितना रिस्क हो सकता है और प्रॉफिट कितना हो सकता है, इसे भी देख लेते हैं। Risk profile of short put option. Short का मतलब होती है सेल करना। पुट सेलर की प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग 67% है और ये 67% क्यों है इसे भी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अब आपने put option को सेल किया है तो हम स्टॉक मार्केट के टर्म में इसे कहेंगे कि आपने शॉर्ट किया है। यहाँ पर आपने सेलर से put option को बाई किया है तो आपने बीस रुपए दिए हैं put option को खरीदने के लिए, तो सेलर को डायरेक्ट बीस रुपए मिल गया है। यहाँ पर सेलर को लगता है कि प्राइस सौ से नीचे नहीं जाएगी, या तो सौ पर रहेगी या उससे ज्यादा रहेगी, इसलिए उसने put option को बीस रुपए का प्रीमियम लेकर बेचा है। इसका मतलब है कि सेलर का व्यू है कि मार्केट साइडवेज रहेगी या बुलिश रहेगी। अगर एक्सपायरी डेट तक स्टॉक की प्राइस सौ से ज्यादा होती है तो उनके पास ऑलरेडी बीस रुपए का प्रॉफिट है जो उन्होंने put option को सेल करके कमाई थी। जब तक प्राइस सौ रुपए के ऊपर रहती है सेलर को बीस रुपए का प्रॉफिट रहेगा, और जैसे जैसे प्राइस सौ रुपए से अस्सी तक गिरेगी सेलर का प्रॉफिट कम होती जाएगी, क्योंकि सेलर का ब्रेक इवन भी अस्सी है, क्योंकि सेलर ने बीस रुपए का प्रीमियम लिया है और हंड्रेड रुपीज में से बेचा है। सो अगर प्राइस अस्सी पर एक्सपायर होती है तो सेलर ब्रेक इवन पर होंगे, यानी कि नो लॉस नो प्रॉफिट पर होंगे। यहाँ पर सेलर की मैक्सिमम प्रॉफिट बीस रुपए ही है जो आपने प्रीमियम पे किया है, इसलिए कहा जाता है कि सेलर की प्रॉफिट लिमिटेड है और प्राइस अस्सी के जितना नीचे मूव करेगा सेलर का लॉस उतना ज्यादा होगा, इसलिए कहा जाता है कि सेलर की लॉस अनलिमिटेड होती है और प्रॉफिट लिमिटेड होती है। मैंने आपको कहा था कि पुट बायर्स की विनिंग प्रोबेबिलिटी ओनली 33% होती है, क्योंकि बायर्स तभी पैसा कमाएगा जब मार्केट बेयरिश होगी। अगर मार्केट बुलिश है तभी बायर्स लॉस करेगा, और अगर मार्केट साइडवेज भी है यानी कि प्राइस 100 से 80 के अंदर ही क्लोज करती है एक्सपायरी डेट तक, तभी बायर लॉस करेगा। बायर ओनली अगर मार्केट बेयरिश होगी यानी कि 80 से नीचे होगी तभी प्रॉफिट कमाएगा। इसलिए कहा जाता है कि बायर्स की विनिंग प्रोबेबिलिटी ओनली 33% है, मगर सेलर अगर मार्केट बुलिश है तब भी सेलर प्रॉफिट कमाएगा, और अगर मार्केट साइडवेज है यानी कि 100 से 80 के बीच में ही एक्सपायरी डेट तक क्लोज करता है तब भी सेलर कुछ ना कुछ प्रॉफिट कमाएगा। सो यहाँ पर सेलर की विनिंग प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है, 67% होती है। सो ये था risk profile of put buyer and seller. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और अगर आपको put option के बारे में कोई डाउट है then leave a comment below, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं इस सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम सीखेंगे कि intrinsic value and time value क्या होती है और स्टॉक मार्केट में इसका क्या इंपॉर्टेंट है और इसे कैलकुलेशन कैसे करते हैं। अगर आप एक ऑप्शन ट्रेडर है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को मिस नहीं कर रहे हैं। तब तक के लिए take care and stay safe. Thank you for watching.